नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ, बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। विकास की गति सिर्फ पेट्रोल, डीजल या रसोई गैस सहित जीवन की तमाम जरूरी कीमतों में ही नहीं दिखाई दे रही, वह जीवन के हर कोने को प्रभावित कर रही है। विकास धुआंधार हो रहा है। अब देखिए, यूपी के 24 जिलों में जो यूपी बोर्ड की अंग्रेजी की परीक्षा है उसे निरस्त करना पड़ा। वजह, पेपर लीक हो गया। विकास जबरदस्त है। रेट के बारे में बता रहे हैं कि 500 से लेकर 1000, 2000 रेट लगा था। विकास का ये जो डबल इंजन है यह हर जगह दौड़ रहा है, Sewer हत्याओं में भी, Sewer मौतों में भी। जहां पेट्रोल डीजल 5 रुपए, 10 रुपए, रसोई गैस 50 रुपए की रफ्तार से बढ़ रही है, वहीं इस आज़ाद मुल्क में चमचमाती बिल्डिंगों के बीच Sewer की हत्याएं नया रिकॉर्ड पार कर रही हैं। तीन दिन में 14 भारतीय नागरिक Sewer के भीतर मारे गए। लखनऊ, mumbai, बीकानेर और दिल्ली, हर जगह एक ही ढंग से ये हत्याएं हुई हैं। इन हत्याओं पर जो चुप्पी है वह भी पूरे उसी तरह से देश भर में पसरी दिखाई दे रही है। देश की संसद चल रही है। कश्मीर फाइल्स के लिए बैटिंग करने वाले प्रधानमंत्री और उनकी सरकार भारतीय नागरिकों की ये जो हत्याएं हो रही हैं, Sewer में जो मौतें हो रही हैं, इन पर आपराधिक चुप्पी बनाए हुए हैं। इसकी वजह क्या हो सकती है? क्या इसकी वजह एक बहुत बड़ी वजह जिस पर हम लगातार बात करते रहे हैं, आपसे साझा करते रहे हैं, इसकी वजह यह है कि इन भारतीय नागरिकों की जिंदगी सरकारों के लिए, देश के हुक्मरानों के लिए कोई मायने नहीं रखती। क्या इसकी बड़ी वजह जाति है? क्योंकि हम सब जानते हैं कि साफ सफाई का काम एक जाति विशेष के ऊपर थोपा गया है। और आप देखिए कि जिस तरह से विकास की जो डबल इंजन की सरकारें हैं वो जो दौड़ रही हैं, वहां पर हर चीज के बारे में बातचीत होती है, इन हत्याओं को रोकने के बारे में, इनमें जो कानून है उसे लागू करने के बारे में, 2014 का जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उसे लागू करने के बारे में एक इंच भी प्रगति नहीं होती। जो विकास है वह इस मामले में दिखाई देता है कि Sewer में हत्याएं बढ़ती जा रही हैं, और उन पर पर्दा डालने वाली सरकारें लगातार दूसरे ढंग से उन पर पर्दा डाल रही हैं। मामले को रफा दफा करने का सिलसिला पूरे देश में फैला हुआ है। देश का कानून कहता है कि किसी भी भारतीय नागरिक को Sewer में उतारने वाले व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज होना चाहिए, उसकी गिरफ्तारी होनी चाहिए, उसे जेल के सलाखों के पीछे होना चाहिए, उसके ऊपर एक लाख रुपए तक का हर्जाना लगाया जाना चाहिए। यह सब कुछ मैं और आप नहीं, इस देश की संसद ने जो कानून पारित किया 2013 में, वह कहता है। अब देखिए, ये जो 14 हत्याएं हुई हैं महज तीन दिनों में, इन तीन दिनों में 14 भारतीय नागरिक जो मारे गए हैं, अगर आप पन्ना पलट कर देखिए तो आपको दिखाई देगा कि जो देश का कानून है उसकी धज्जियां उड़ रही हैं। कहीं पर भी जो जिम्मेदार लोग हैं जिन्होंने इन्हें ढकेला Sewer के अंदर, जहां पर जानलेवा गैस होती है, और इसे बताने के लिए कोई बड़ी साइंस, बड़ी तकनीक की जरूरत नहीं है, वहां पर किसी भी मामले में अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। समाज का जहां दबाव है, जहां पर संगठन सक्रिय हैं, वहां पर आनन फानन में मुआवजा देने की होड़ जरूर सरकारें करती हैं और उन्हें लगता है कि महज 10 लाख रुपए देकर वे अपना पल्ला झाड़ लेंगी। आइए चलते हैं लखनऊ, लखनऊ के राजाजीपुरम इलाके में, जहां पर दो नौजवानों की हत्या Sewer के भीतर हुई। इनके बारे में जो पता चला है, ये दोनों के दोनों Sewer को साफ करने के लिए अंदर उतरना नहीं चाहते थे। जैसा कि हम और आप जानते हैं, देश में साफ सफाई का काम निजी हाथों में दे दिया गया है। लोग ठेके पे काम करते हैं, कंपनियां हैं जो साफ सफाई कर, कराती हैं। यहाँ पर भी राजाजीपुरम में ऐसी ही कंपनी के पास Sewer सफाई का, साफ सफाई का ठेका है। उसने, उसके ठेकेदार ने पूरा दबाव बना के इन दो नौजवानों और साथ में एक और व्यक्ति को भीतर उतारा Sewer में, जो बहुत समय से बंद था और कहने की जरूरत नहीं कि वहां जानलेवा गैस थी। एक भारतीय नागरिक अभी संघर्ष कर रहा है लखनऊ में अपने जीवन को बचाने के लिए, और जो दो मौतें हुई हैं, इनका जो पूरा का पूरा बैकग्राउंड है उसके बारे में पता करने के लिए, बात करने के लिए हमने मदद ली लखनऊ में रहने वाले अजय और रिनिका से, जो सफाई कर्मचारी आंदोलन के साथ काम करते हैं और वहां पर परिवार की मदद करने के लिए पहुंचे थे। आइए देखते हैं कि अजय और रिनिका किस तरह से वहां पर जो घटनाएं हुई हैं उसके बारे में हमें बताना चाहते हैं।
मैम यहाँ ये करण की बहन है और कल इनके भाई जो हैं वो करण जो 20 साल के थे, उनकी Sewer में मृत्यु हो गई है और वो लगभग दो ढाई साल से काम कर रहे थे Sewer में और वो कल जाना भी नहीं चाहते थे काम पर, लेकिन उनके जो सुपरवाइजर अमित हैं उन्होंने जबरदस्ती उन्हें भेजा और वो वहाँ पर उनकी मृत्यु हो गई। इसकी जानकारी आपको अच्छे से इनकी बहन बता सकती है।
आपका आपका क्या नाम है? आप उनकी बहन हैं?
जी, रिंकी नाम है मेरा।
जी। कब से आपके भाई ये काम कर रहे थे Sewer सफ़ाई का?
दो ढाई साल से।
जहाँ पर घटना हुई वहाँ पे आप या आपके परिवार का कोई व्यक्ति जा पाया, उन्होंने बताया? क्योंकि ये भी खबर आ रही है कि वो साफ नहीं करना चाहते थे, उनको दबाव डाल के Sewer के अंदर उतारा गया।
जी, वहाँ वहाँ के सारे लोग यही बोल रहे थे। और जि, जिनकी हालत ज्यादा सीरियस है उन्होंने ही बताया कि वो जाना नहीं चाहता था Sewer के अंदर, उसको जानबूझ के लिए बोला गया कि जाओ उसके अंदर, नहीं जाओगे तो कल काम पे नहीं आना।
ठेकेदार कौन है, कंपनी कौन है, उसका नाम आपको पता है क्या?
सुपरवाइजर।
अमित सुपरवाइजर है और ठेकेदार का नाम है अमित और कंपनी का नाम है स्विच कंपनी।
और ये कहाँ का साफ सफाई का ठेका इसको मिला हुआ है?
ये लखनऊ जोन का मिला है, जोन दो का। और ये ऐशबाग है, राजाजीपुरा में, ये सब उसमें आता है।
यहाँ पर जो Sewer सफाई, जो Sewer है जहाँ डेथ हुई है, वो क्या काफी समय से बंद था या साफ सफाई वहाँ पे हो रही थी?
नहीं, काफी समय से Sewer बंद था और साफ सफाई तो उस इलाके में चल रहा है।
दो साल से मैडम वो बंद था।
रिनिका, ये बताइए, आप सफाई कर्मचारी आंदोलन से जुड़ी हुई हैं, ये जो इस तरह की घटना है, क्योंकि लगातार ये बताया जा रहा था कि लखनऊ स्मार्ट सिटी है और यहाँ सफाई मशीनों से हो रही है, क्या हकीकत है?
मैम, हकीकत यही है कि सब जगह मशीनें नहीं भेजी जाती हैं और बहुत सारे लोग Sewer में उतरते हैं और यही सच है। ये भारत का विकासशील देश जो कहा जा रहा है, ये ऐसा कुछ नहीं है। ये ग्राउंड में ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई भी मशीनें उपलब्ध नहीं कराई जाती। ये सिर्फ जो मेन सिटी है उसी जगह पर ये मशीनें जाती हैं और ऐसे गरीब लोगों को आ, काम करने के लिए मजबूर किया जाता है जिनके घर के हालात अच्छे नहीं होते हैं। और जैसे कि ये बता रही थी कि वो भैया नहीं जाना चाह रहे थे, कल भैया मना कर रहे थे, लेकिन फिर भी उनको जबरदस्ती ये कह के कि कल से नौकरी पे मत आना कर, नहीं ये काम कर रहे हो, तो उसको मजबूरन नौकरी बचाने के लिए उस Sewer में जाना पड़ा और वो बेचारा दो घंटे तक उसमें पड़ा रहा। जब इन लोगों के पास कॉल आई, किसी ने बताया कि कोई वहाँ Sewer में पड़ा है, तो इनके घर वाले वहाँ गए और उन लोगों ने निकाला है। और तब भी वो लड़का,
वो लोग तो हेल्प भी नहीं करना चाहते थे।
हाँ, वो बता रहे हैं कि कोई मदद नहीं करना चाहते थे। और वो लड़का जब उसे निकाला गया तो वो कह रहा था कि मामा मुझे बचा लो, लेकिन पुलिस प्रशासन ने अपनी कार्रवाई के चलते उस बात पे नहीं ध्यान दिया कि इस लड़के की पल्स चल रही है, ये अभी भी जिंदा है, उसे डायरेक्ट हॉस्पिटल ना पहुंचाकर वो अपनी कार्यवाही करते रहे।
देश भर में 2000 से अधिक भारतीय नागरिकों की हत्या Sewer सेप्टिक टैंक सफाई के दौरान हो चुकी है और यह आंकड़ा बहुत मुश्किल से जुटाया सफाई कर्मचारी आंदोलन ने। उस आंदोलन ने बहुत कड़ी मेहनत के बाद सरकार पर यह दबाव बनाया कि Sewer और सेप्टिक टैंक में भारतीय नागरिकों की हत्या बंद होनी चाहिए, दलित जिंदगियों की कीमत सरकारों को समझनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट से लेकर देश की संसद तक हर जगह Sewer और सेप्टिक टैंक में जो मौतें हो रही हैं, मैला प्रथा जो चल रही है, इसके खिलाफ आंदोलन करने का काम जिम्मा सफाई कर्मचारी आंदोलन ने उठा रखा है। ये जो मौतें हुई हैं, चौदह मौतें तीन दिन में, इस पर हमने बात की सफाई कर्मचारी आंदोलन के बेजवाड़ा विल्सन से।
नो, एक बात होते हैं, कोई भी Sewer डेथ होते हैं immediately everybody will think about, बात करते हैं एक दिन, एक दिन के बाद सारे भूल जाते हैं। बट सरकार है, उनका एक जिम्मेदारी होते हैं, तीन दिन का अंदर अगर चौदह लोग मर जाए तो कैसे सरकार चुपचाप बैठ सकती, कैसे प्रधानमंत्री चुपचाप बैठ सकती? और सारे पार्लियामेंट और सारे स्टेट असेंबलीज अभी भी चालू हैं, क्यों कोई भी एक व्यक्ति भी इसका सवाल नहीं उठाते हैं? क्यों सरकार ने जवाब नहीं देते हैं? क्यों वो सफाई कर्मचारी हैं, वो दलित का बिलोंग करते हैं, इसी वजह से होते हैं क्या? सो ये प्रश्न का सरकार ने बिल्कुल सवाल का जवाब देना पड़ता है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात है, इतने लोग मरने के बाद भी सरकार के पास एक भी इसका रुकने के क्या योजना है, आइडिया है नहीं है? अगर आपका स्थिति है, अगर दलित मर जाए तो हम लोग ने कुछ नहीं करेंगे, आप अनाउंस करो, हमने कैसे भी इसका रुकने के हम खुद करते हैं। आपका हजार करोड़ रुपया बजट दिखाते हैं, सबका पैसा देना आपके इतने इतना दो लाख करोड़ रुपया स्वच्छ भारत करते हैं, बाद में भी लोग ने दो हजार लोग करीब अभी मर चुका। क्या स्वच्छ भारत है आपका स्वच्छ भारत? ये सवाल का प्रधानमंत्री ने ये जवाब देना पड़ता है, ये पार्लियामेंट पे भी देना पड़ता है, इसका एक डेडलाइन देना पड़ता है, कब तक आप Sewer का डेथ का सब रुकेंगे।
जाति किस तरह से हमारे समाज को, हमारी राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित कर रही है, किस तरह से जाति अपराध में, बर्बर यौन हिंसा में परिलक्षित होती है और अगर पीड़िता दलित समाज से है तो उसको न्याय मिलना कितना मुश्किल, कितना दुश्वार हो जाता है, इसकी कुछ आवाज़ें हमें देश की राजधानी दिल्ली में सुनने को मिली। आइए आपको ले चलती हूँ एक ऐसी जन सुनवाई में, एक ऐसे राष्ट्रीय ट्रिब्यूनल में, जहाँ पर देश के छह राज्यों से सत्रह केसेस लेकर बच्चियाँ और महिलाएँ आई थीं। सबका सबका ताल्लुक दलित समाज से है। यह आयोजन किया था अखिल भारतीय दलित वुमेन अधिकार मंच ने, आदमम ने। यहाँ पर जिस तरह से तमाम केसेस सामने रखे गए, उन पर बातचीत हुई और खुद जो लड़की या महिला संघर्ष कर रही है, जिस पर बर्बर हिंसा हुई है, उसके अधिकारों का हनन हुआ है, उन सबने पूरी दिलेरी के साथ अपने अपनी आवाज़ों को हम तक पहुँचाने की कोशिश की। चाहे वो Sewer में मौतें हों या ये दलित आवाज़ें, इन महिलाओं का साफ तौर पे कहना है कि हमारे पास कानून है, हमारे पास देश का संविधान है, लेकिन जो राजनीतिक व्यवस्था, जो पुलिस प्रशासन इसे लागू करने वाली होनी चाहिए, वह नहीं है। यह जो पॉलिटिकल बायस, यह जो राजनीतिक विद्वेष, जातिगत विद्वेष दिखाई दे रहा है, यह बेहद जानलेवा है।
This is evident from NCRB data, National Crime Record Bureau data, which is says every day nine Dalit women are raped and every day around 10 Dalit women are assaulted. The nature of violence that we face is different from and it is more adverse when we compare with other uh, women of different categories. So even after 75 years of independence, it's very painful to say that India, in India, the caste system exists.
हर एक देश की महिला उसे उसके लिए ये प्रेरणा और शक्ति का एक स्रोत बन गया है आज। तो ये बहुत ही गर्व की बात है कि महिला शक्ति जो है उसे किसी को भी शक नहीं करना है। महिला खड़ी हो जाती है तो वह पूरे संसार को ललकारती है और चुनौती देती है।
But there are also success stories. Due to our consistent effort, consistent thing, we have able to register FIR even after 3 months, even after 2 months.
So that even for FIR, it is taking time for us and we have to struggle a lot to register an FIR under SC/ST POA Act.
हमारे देश में एक तरफ जातिगत हिंसा है, जातिगत नफरत है, वहीं दूसरी तरफ बहुत ही सुनियोजित ढंग से मुसलमानों के खिलाफ नफरत को पाला पोसा जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है। इसकी एक के बाद दूसरी जो मिसाल मिलती है वह और ज़्यादा डराने वाली है। और आप देखिए कि हिंसा के इन पैरोकारों को किस तरह से बचाया जाता है। यह जो नया नॉर्मल भारत में पैदा हुआ है कि कुछ लोगों के लिए चाहे कितना बड़ा अपराधी क्यों ना करें, सब कुछ बहुत आसान होता है। एक आदमी जो खुद को स्वामी कहता है वह सरेआम मुसलमानों को मारने की बात करता है और आज़ाद घूमता है। कुछ लोग जो खुलकर सोशल मीडिया पर मुस्लिम लड़कियों को, महिलाओं को जलील करते हैं, अश्लील फप्तियां कसते हैं, बाकायदा उनकी बिक्री करते हैं सुल्ली डील्स और बुल्ली डील्स के नाम पर, इतना बड़ा अपराध करते हैं और अदालत कहती है कि ये बेचारे बड़े मासूम हैं, इनका पहला अपराध है, इसलिए उन्हें जमानत मिल जाती है। वहीं हमें दूसरी तरफ दिखाई देता है कि हाथरस रिपोर्टिंग करने गए हों सिद्दीक कप्पन जैसे पत्रकार या फिर जेएनयू के छात्र नेता उमर खालिद, उनको बेल नसीब नहीं होती। यह जो दोहरा मापदंड इस देश का नया नॉर्मल बन रहा है, यह बहुत डराने वाला है, क्योंकि इसी के आधार पर जो नफरत की फैक्ट्री है वह पूरे देश में फैल रही है। यह अकारण नहीं है कि दिलेर पत्रकार Rana Ayyub को बाहर जाने से रोक दिया जाता है। वह विदेश जा रही थी, जहां पर उनका एक लेक्चर था जिसके बारे में mumbai प्रेस क्लब ने भी बयान जारी किया है। और यह कारण नहीं है कि विदेश से आने वाले एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट को रोक दिया जाता है जबकि उनका वीज़ा होता है, केरल में उतरते हैं, लेकिन उन्हें वापस अपने देश भेज दिया जाता है। यह जो नया नॉर्मल रचा जा रहा है, जहां पर कुछ लोगों के लिए एक ढंग का कानून और वहीं दूसरे लोगों के लिए दूसरे ढंग का कानून, उसमें सिर्फ और सिर्फ नफरत फैल रही है। हमने देखा कि यह नफरत कितनी जानलेवा है, किस तरह से लोगों को चुन चुन कर निशाने पे ले रही है, किस तरह से कर्नाटक में एक जो नफरत की पूरी की पूरी अलग ढंग की फैक्ट्री पैदा की जा रही है, वह मुसलमानों के आर्थिक बॉयकॉट को जमीन पर उतारने में लगी है। यह जो लिंचिंग मॉब चारों तरफ है, यह हमें और आपको छोड़ेगी, देश के लोकतंत्र को छोड़ेगी। अगर आप ऐसा मान रहे हैं तो निश्चित तौर पर आप फूल्स पैराडाइज में हैं। शुक्रिया।